हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है AKS LAW Classes में। आज हम फिर आपके लिए लेकर आए हैं Labour Laws के mcq क्वेश्चन part-4। इससे पहले हम पार्ट फर्स्ट, पार्ट सेकंड और पार्ट थर्ड अपलोड कर चुके हैं। उन्हें आप प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 62। व्यवसाय संघ अधिनियम 1926 की किस धारा के अधीन पंजीयक के निर्णय की अपील का प्रावधान है? ऑप्शन ए धारा 10 में, ऑप्शन बी धारा 11 में, ऑप्शन सी धारा 8 में, ऑप्शन डी धारा 9 में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी धारा 11 में। क्वेश्चन नंबर 63, व्यवसाय संघ अधिनियम 1926 की किस धारा में उपबंधित है? पंजीयक किसी व्यवसाय संघ को पंजीकृत करने के पश्चात एक पंजीयन प्रमाण पत्र जारी करेगा। ऑप्शन ए धारा 9 में, ऑप्शन बी धारा 6 में, ऑप्शन सी धारा 8 में, ऑप्शन डी धारा 12 में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए धारा 9 में। क्वेश्चन नंबर 64, व्यवसाय संघ अधिनियम 1926 की किस धारा के अंतर्गत एक पंजीकृत व्यवसाय संघ को कतिपय मामलों में दीवानी वादों से उन्मुक्ति प्रदान की गई है? ऑप्शन ए धारा 18 में, ऑप्शन बी धारा 20 में, ऑप्शन सी धारा 10 में, ऑप्शन डी धारा 12 में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए धारा 18 में। क्वेश्चन नंबर 65, व्यवसाय संघ अधिनियम 1926 की धारा 21 किससे संबंधित है? ऑप्शन ए व्यवसाय संघों की लेखा पुस्तकों के निरीक्षण का अधिकार, ऑप्शन बी अवयस्कों को व्यवसाय संघ की सदस्यता का अधिकार, ऑप्शन सी अनुबंध की परिवर्तनशीलता, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अवयस्कों को व्यवसाय संघ की सदस्यता का अधिकार। क्वेश्चन नंबर 66, व्यवसाय संघ अधिनियम 1926 की किस धारा में व्यवसाय संघों के समामेलन के संबंध में बताया गया है? ऑप्शन ए धारा 20 में, ऑप्शन बी धारा 21 में, ऑप्शन सी धारा 22 में, ऑप्शन डी धारा 24 में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी धारा 24 में।
क्वेश्चन नंबर 67, व्यवसाय संघ अधिनियम 1926 की कौन सी धारा यह उपबंधित करती है कि इस अधिनियम के अंतर्गत वर्णित अपराधों का विचारण केवल प्रेसिडेंट दंडनायक या प्रथम श्रेणी के दंडनायक द्वारा ही किया जा सकेगा? ऑप्शन ए धारा 33, ऑप्शन बी धारा 32, ऑप्शन सी धारा 30, ऑप्शन डी धारा 20। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए धारा 33। क्वेश्चन नंबर 68, किस परिस्थिति में जबरी छुट्टी की जा सकती है? ऑप्शन ए कोयले की कमी, ऑप्शन बी कच्चे माल की कमी, ऑप्शन सी मशीनरी में खराबी के कारण, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 69, औद्योगिक विवाद अधिनियम के अनुसार हड़ताल के रूप में है। ऑप्शन ए सामूहिक पूर्ण हड़ताल, ऑप्शन बी कलम बंद हड़ताल, ऑप्शन सी भूख हड़ताल, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 70, मजदूरी भुगतान अधिनियम 1936 कब प्रवर्तन में आया, यानी कि इसकी इन्फोर्स डेट बतानी है। ऑप्शन ए 28 मार्च 1937, ऑप्शन बी 10 जनवरी 1937, ऑप्शन सी 10 अक्टूबर 1937, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 28 मार्च 1937। क्वेश्चन नंबर 71, औद्योगिक विवाद अधिनियम 1947 की किस धारा में समझौता अधिकारी की परिभाषा दी गई है? ऑप्शन ए धारा दो ए में, ऑप्शन बी धारा दो बी में, ऑप्शन सी धारा दो सी में, ऑप्शन डी धारा दो डी में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी धारा दो डी में। क्वेश्चन नंबर 72, जांच न्यायालय समुचित सरकार को रिपोर्ट कितने समय में प्रेषित करता है? ऑप्शन ए चौदह दिन में, ऑप्शन बी तीस दिन में, ऑप्शन सी छः माह में, ऑप्शन डी तीन माह में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी छः माह में। क्वेश्चन नंबर 73, एक यूनियन का नेता और व्यापार संघ के पदाधिकारी ट्रेड यूनियन को क्या उन्मुक्ति प्राप्त है? ऑप्शन ए स्थानांतरण, ऑप्शन बी दुराचरण, ऑप्शन सी दीवानी कार्यवाही, ऑप्शन डी सोच समझकर अतिचार। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी दीवानी कार्यवाही। क्वेश्चन नंबर 74, बाल मजदूर रोकथाम एवं विनिमय अधिनियम 1986 के अंतर्गत किस धारा में बाल मजदूर तकनीकी सलाहकार समिति को बताया गया है? ऑप्शन ए धारा दो में, ऑप्शन बी धारा तीन में, ऑप्शन सी धारा चार में, ऑप्शन डी धारा पाँच में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी धारा पाँच में, यानी कि जो बाल मजदूर होंगे उनकी रोकथाम एवं विनियमन अधिनियम 1986 के अंतर्गत जो धारा पाँच है वो बाल मजदूरी तकनीकी सलाहकार समिति के बारे में बताया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, प्रमाणकर्ता अधिकारी कौन है? औद्योगिक नियोजन स्थायी आदेश अधिनियम 1946 के अंतर्गत ऑप्शन ए एक श्रम आयुक्त, ऑप्शन बी एक क्षेत्रीय श्रम आयुक्त, ऑप्शन सी कोई अन्य अधिकारी जो सरकार द्वारा सरकारी गजट से अधिसूचनाओं द्वारा अधिनियम के अंतर्गत प्रमाणकर्ता अधिकारी के कुछ कार्यों को करने के लिए नियुक्त व्यक्ति आते हैं। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, व्यापार संघ बनाने का एक अधिकार है। ऑप्शन ए मौलिक अधिकार, ऑप्शन बी वैधानिक अधिकार, ऑप्शन सी समानता का अधिकार, ऑप्शन डी कोई अधिकार नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मौलिक अधिकार। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, औद्योगिक विवाद अधिनियम 1947 में कितने अध्याय हैं? ऑप्शन ए दो अध्याय, ऑप्शन बी चार अध्याय, ऑप्शन सी छह अध्याय, ऑप्शन डी सात अध्याय। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सात अध्याय। Question number seventy eight, trade union का सदस्य बनने के लिए कितनी आयु होनी चाहिए? ऑप्शन ए अठारह वर्ष, ऑप्शन बी सोलह वर्ष, ऑप्शन सी पंद्रह वर्ष, ऑप्शन डी इक्कीस वर्ष। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पंद्रह वर्ष। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 की किस धारा के अंतर्गत चिकित्सा प्रसुविधा परिषद के गठन का उपबंध किया गया है? ऑप्शन ए धारा सात में, ऑप्शन बी धारा आठ में, ऑप्शन सी धारा नौ में, ऑप्शन डी धारा दस में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी धारा दस में। क्वेश्चन नंबर एटी, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 की किस धारा के अंतर्गत स्थायी समिति के गठन संबंधी उपबंध प्रस्तुत किए गए हैं? ऑप्शन ए धारा 11 में, ऑप्शन बी धारा 12 में, ऑप्शन सी धारा 8 में, ऑप्शन डी धारा 7 में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी धारा 8 में। क्वेश्चन नंबर 81 कर्मचारी राज्य बीमा निगम की स्थापना की जाएगी। ऑप्शन ए केंद्रीय सरकार द्वारा, ऑप्शन बी राज्य सरकार द्वारा, ऑप्शन सी उच्च न्यायालय द्वारा, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए केंद्रीय सरकार द्वारा। क्वेश्चन नंबर 82 कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 की किस धारा के अंतर्गत स्थायी समिति की शक्तियाँ दी गई हैं? ऑप्शन ए धारा 18 के अंतर्गत, ऑप्शन बी धारा 17 के अंतर्गत, ऑप्शन सी धारा 16 के अंतर्गत, ऑप्शन डी धारा 15 के अंतर्गत। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए धारा 18 के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 83 कर्मचारी राज्य बीमा निगम का प्रधान अधिकारी अधिक से अधिक कितनी कालावधि के लिए अपना पद धारण करेगा? ऑप्शन ए तीन वर्ष, ऑप्शन बी चार वर्ष, ऑप्शन सी पाँच वर्ष, ऑप्शन डी सात वर्ष। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पाँच वर्ष। क्वेश्चन नंबर 84 सिविल न्यायालय किसी भी ऐसे मामले पर कार्रवाई नहीं कर सकता जिसका निर्णय बीमा न्यायालय द्वारा किया जाना अपेक्षित है। यह किस धारा में उपबंधित है? ऑप्शन ए धारा बहत्तर में, ऑप्शन बी धारा तिहत्तर में, ऑप्शन सी धारा चौहत्तर में, ऑप्शन डी धारा पिचहत्तर में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी धारा पिचहत्तर में। क्वेश्चन नंबर 85 कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 की धारा चौरासी में उपबंधित है। ऑप्शन ए मिथ्या वचन के लिए दंड, ऑप्शन बी अपील लंबित रहने तक भुगतान पर रोक, ऑप्शन सी नुकसानी वसूल करने की शक्ति, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मिथ्या वचन के लिए दंड। क्वेश्चन नंबर 86 कर्मचारी बीमा न्यायालय की शक्तियाँ इस अधिनियम की किस धारा में उपबंधित है? ऑप्शन ए धारा पिचहत्तर में, ऑप्शन बी धारा अठहत्तर में, ऑप्शन सी धारा छिहत्तर में, ऑप्शन डी धारा इक्यासी में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी धारा अठहत्तर में।
क्वेश्चन नंबर 87, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 की धारा बयासी के अधीन अपील के लिए परिसीमा होगी। ऑप्शन ए 30 दिन, ऑप्शन बी 45 दिन, ऑप्शन सी 60 दिन, ऑप्शन डी 90 दिन। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 60 दिन। क्वेश्चन नंबर 88, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम की धारा पिचानवे के अंतर्गत उपबंधित है। ऑप्शन ए केंद्रीय सरकार की नियम बनाने की शक्ति, ऑप्शन बी राज्य सरकार की नियम बनाने की शक्ति, ऑप्शन सी केंद्रीय सरकार के निर्देश देने की शक्ति, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए केंद्रीय सरकार के नियम बनाने की शक्ति। Next question, question number 89, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 की किस धारा में राज्य सरकार की नियम बनाने की शक्ति दी गई है? ऑप्शन ए धारा 90 में, ऑप्शन बी धारा बानवे में, ऑप्शन सी धारा पिचानवे में, ऑप्शन डी धारा छियानवे में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी धारा छियानवे में। Next question, question number 90, कर्मचारी राज्य बीमा निगम की विनियम बनाने की शक्ति किस धारा के अंतर्गत उपबंधित है? ऑप्शन ए धारा इक्यासी में, ऑप्शन बी धारा छिहत्तर में, ऑप्शन सी धारा चौरासी में, ऑप्शन डी धारा सत्तानवे में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी धारा सत्तानवे में। क्वेश्चन नंबर 91, व्यवसायी संघ अधिनियम कब लागू हुआ? ऑप्शन ए 1 दिसंबर 1927 को, ऑप्शन बी 1 जून 1927 को, ऑप्शन सी 15 जून 1926 को, ऑप्शन डी 15 मई 1926 को। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 1 जून 1927 को। तो Labour Laws के हमने अब तक 91 क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है और आगे भी हम आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे, इसके पार्ट और भी हम लेकर के आएंगे। हमें उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे और भी स्टूडेंट्स इसका लाभ उठा सकें, और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। लाइक करने में प्लीज़ कंजूसी ना करें, हम इतना मेहनत कर रहे हैं तो एक लाइक तो बनता ही है आपकी तरफ से। और प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। Okay, thank you so much.